हेलो फ्रेंज फिर से स्वागत है हमारे चैनल इंफॉर्मेशन फोर यू में तो दोस्तों आज मैं फिर एक नई जान करें के साथ आप लोग के बीच उपस्तित हूं यह जॉब जो मैं बता रहा हूं यह बिहार से रिलेटेड है बिहार में यह वैकेंसी आई है इसका सेप्टेंबर तक इसका जो लास्ट डीट है अप्लिकेशन टू फॉलमिंग इमेल एड्रेस यह आप इमेल एड्रेस देख रहे हैं इस पर आपको अपना अप्लिकेशन सेंट करना होगा यह इमेल एड्रेस आप नोट कर लिजिए आरी जी आएस टी आर ए आर सी एन नहां पे आपको अपना अप्लिकेशन फॉर्म भीजना है उसके बाद अगर आप अप्लिकेशन फॉरम भीजने के बाद यहां थे कि on only shortlisted candidate will be contacted for the interview उसके बाद administration आपको shortlist करेगा mark basis से जो भी उसका process है उसके हिसाब से candidate को shortlist करेगा उसके बाद interview के लिए बुलाएगा उसके बाद इसका selection होगा उसके लिए चाइल्ड राइट सेंटर आफ सी एन एल यू पटना in an equal opportunity employer यह थी दोस्तों vacancy और पोस्ट अब आपको education से रिलीटर बात बता देते हैं क्या है education qualification इसका salary भी आपको बताते हैं 40,000 पर मंथ है दोस्तों qualification हम आगे हैं यहां देखे qualification के अगर बात करें तो candidate should preferable hold a master degree आपके पार master degree रहना चाहिए और law of LLM in the social welfare उसके साथ थी एर का आपके field experience भी रहना चाहिए एधर इन चाइल्ड राइट एड़ो कैसी उसके बात और information बहुत सरे वैसे इसमें बहुत सरी जानकारी दिया है नेम औफ एम्प्लाइमेंट एंड रिमिन्ट्रेशन यहां देखिए contextual basis है दोस्तों यह the center coordinator is required to work in full time basis यहां देखिए 40,000 रोपिया पर मंथ आपको यह salary मिलेगा यह notification आ जाता है दोस्तों उसके बाद activity to undertaking आपको क्या क्या करना है सारा information इसमें दिया हुआ है आप यह पर सकते हैं दोस्तों अगर आप यह form बढ़ना चाहते हैं तो मैं prefer करूंगा कि सबसे पहले आप पूरी तरस यह notification पर लीजिए from website से download कर लीजिए उसके बाद terms of reference भी आपको बहुत जरूरी है पढ़ना वाई पूरी जानकारे देने में हमको बहुत टाइम लाग जाए इसलिए short video बनाता हूं ताकि आप लोग जानकारी मिले और खुझ से यह website से आप भी कर सकते हैं उसके बाद दूसरा वैकेंसी इसमें है जो आप सेकेंड वैकेंसी की qualification के बात करें तो उसके लिए भी master in the social welfare any other extreme in social science three year experience मांग रहा है इसके लिए जो salary है दोस्तों इसके लिए 25,000 परतिमत salary है और यह full time basis पे हैं तो यह थी जानकारी दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको कोई सुझाओ यह सिकाए तो जरूर कॉमेंट करें और मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए कि किसी भी state की कोई भी vacancy हो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपडेट की जाती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल बटन को दबा देजिएगा ताकि आपको आनी वाली सारी वीडियो का अपडेट मिलते रहें थैंक यू